हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी हिट करना। अगर आप चाहो तो एक और चैनल है फ्री STOCK MARKET CLASSES करके, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके रख सकते हो। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड ये दोस्तों, आज का पहला वीडियो तो आप सभी लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पे हम लोगों को बाजार में बहुत ही शानदार गिरावट यहाँ पे देखने को मिले बहुत समय के बाद। गिरावट तो इसके पहले भी हम लोगों ने देखी है, बट आज की गिरावट हम लोग कह सकते हैं जब से बुल रन हम लोगों को देखने को मिला था उसके बाद अगर कोई बहुत अच्छा खासा गिरावट कभी देखने को मिला है तो आज का दिन तो हम लोग जरूर कह सकते हैं, जहाँ पे sensex अगर आप लोग देखोगे लगभग लगभग 1200 के भी नीचे गया था। आप सब लोगों को पता है कितना, 2% के भी नीचे गया था। फिलहाल जो क्लोजिंग हुई है वहाँ पे थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे चार्ट पैटर्न के ऊपर, या आखिरी क्षण में यहाँ पे लास्ट के जो 45 मिनट्स या फिर आखिरी का एक जो घंटा था वो थोड़ा सा पॉजिटिव था। आप लोग चाहो तो ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हो, वरना ये जो गिरावट थी वो और भी हम लोगों को जो गहरी देखने को मिलती थी वो और भी गहरी हो सकती थी। सेम चीज़ nifty 50 के लिए भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। सत्रह तीन सौ का भी क्रूशल लेवल ब्रेक किया था, तब लगा था कि अभी मार्केट की तो कोई खैर नहीं, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो पुट राइटर्स देखने को मिलते हैं वो इसी लेवल पे देखने को मिले थे। तो एक्सपेक्टेशन था कि यही से मार्केट रिकवर कर सकता है, इसको ब्रेक किया तो लगा था कि अभी इश्यूज बढ़ सकते हैं, बट समहाउ मैनेज किया मार्केट ने एंड उसके बाद वो सत्रह तीन सौ से सपोर्ट लेके अच्छा खासा कमबैक देखने को मिला है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि बाजार में अब कभी भी इतनी बड़ी गिरावट होती है तो कोई ना कोई रीजंस ज़रूर होते हैं। सो उन्हीं रीजंस को हम लोगों ने स्टडी यहाँ पे करना है। हम इन्वेस्टर है, नो डाउट, ट्रेडर की अपनी स्टडी होती है, इन्वेस्टर्स की अपनी स्टडी होती है। सो यहाँ पे क्या क्या इंपॉर्टेंट कारण है जिसके चलते आज के दिन हम लोग को बाजार में यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है, वो अभी हम लोगों ने स्टडी यहाँ पे करनी है। इस वक्त की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो देखिए, सबसे क-, देखिए कभी भी बाजार गिरता है ना तो उसके पीछे ना दोस्तों एक कभी बहुत ही सॉलिड रीज़न होता है। बट आज के दिन की अगर हम लोग बाजार की बात करें ना तो ऐसा कोई मेजर रीज़न हम लोगों को देखने को नहीं मिला। मेजर मतलब रीजंस तो बहुत सारे हैं जो कि हम लोग इसके पहले भी सुने हुए होंगे, ऐसा कोई फ्रेश रीज़न नहीं है। मतलब अगर हम लोग बात करें बीच में कैसे ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी, क्यों? क्योंकि कोविड आया था, लॉकडाउन आया था, उसके वजह से। देन एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी क्योंकि चाइना में एवरग्रैंडे के इश्यूज़ के कारण पूरे ग्लोबल मार्केट में हड़कंप मच गया था, राइट। सो ये ऐसे कुछ फ्रेश रीजंस देखने को मिले थे। आज की गिरावट की अगर हम लोग बात करें तो सारे रीजंस ऑलरेडी आप लोगों को पता होंगे, बट वही सारे रीजंस कैसे हम लोगों को यहाँ पे जोड़ जाड़ कर देखे तो बूंद बूंद से कैसे सागर बनता है, तो बहुत बड़ा कलेक्टिवली नेगेटिविटी ऑलरेडी बाजार में कुछ कुछ जगह पे देखने को मिल रही थी, तो कलेक्टिवली क्या हो गया, ओवरऑल अगर आप लोग देखोगे तो हम लोग को प्रेशर देखने को यहाँ पे मिला है। सो एक एक रीज़न को हम लोग ज़रूर देखेंगे। आप देख सकते हो कि ये रीज़न ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे पता थे। सो, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आएंगे अमेरिकन बाजार। अभी अमेरिकन बाजार इतना भयंकर गिरा था क्या? नहीं, बट फ्राइडे के दिन ऑब्वियसली हमारे मार्केट में छुट्टी थी, अमेरिकन बाजार में नहीं। तो अमेरिकन बाजार आप देख सकते हो ढाई ढाई सौ पॉइंट तक यहाँ पे गिरा था। तो ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं, इसके पहले नहीं गिरा था क्या। सो ये ओके ओके बात थी जो कि हम लोगों ने यहाँ पे देख ली। देन बट यहाँ पे क्या हो गया, जो बोलते हैं ना आग यहाँ पे लगना शुरू हो गया। ठीक है, अभी इस आग में ऐसे बहुत सारे रीजंस थे जो हम लोग बोलते हैं ना आग में घी डालना। सो ये इतने सारे घी डाल चुके हैं कि आग इतनी बड़ी हो गई एंड इसका रीज़न हम लोग को गिरावट में देखने को मिला था। उसमें से अगर हम लोग बात करें एक one of the biggest reason Reliance industry. आप सभी लोगों को पता है रिलायंस nifty 50 में कितना बड़ा वेटेज कंट्रीब्यूट करता है एंड अगर रिलायंस जैसा शेयर अगर सवा चार परसेंट अगर ब्रेक होगा तो nifty आप समझ सकते हो नर्वस होना तो एक नॉर्मल सी बात है। सो रिलायंस इंडस्ट्री में जो हम लोगों को न्यूज़ देखने को मिली सऊदी अरब की जो डील है वो कैंसिल हुई है, नो डाउट वो वापस फ्रेश स्टॉक जरूर करेंगे, बट ये न्यूज़ तो नेगेटिव है जो कि हम लोगों को ऑलरेडी अंदाजा यहाँ पे आया था। तो आप लोग देख सकते हो nifty 50 की अगर हम लोग बात करें सबसे बड़ा जो स्टॉक है कंट्रीब्यूट करता है वो यहाँ पे आज नर्वस होने वाला था, ये एक अंदाजा आया था। तो ये एक रीज़न हम लोग को देखने को मिला। उसके बाद आप सभी लोगों को पता है फार्म लॉ की बात करें, फार्म बी बिल की बात करें, ये भी फ्राइडे के दिन हम लोग को कैंसिल होते हुए देखने को मिला। सो ये भी एक नेगेटिव सेंटिमेंट बाजार, ये कोई ऐसे बात नहीं है कि बाजार के हिसाब से देखिए बाजार में कंपनीज वर्क करती है, कॉर्पोरेट से कंपनीज है, आपको कंपनीज के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। ग्राउंड लेवल पे कस्टमर उनकी अलग-अलग अपनी बात होती है, यहाँ पे कंपनीज की अपनी बात होती है। तो उनके हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो वो भी एक चीज़ हम लोग को देखने को मिली है। बट हम एक बहुत ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि एफएमसीजी सेक्टर में आज हम लोग को थोड़ा बहुत यहाँ पे कुछ कुछ स्टॉक्स में थोड़ा बहुत सपोर्ट भी देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पे जब भी, भी मार्केट में इतनी ज़बरदस्त गिरावट आती है एफएमसीजी सेक्टर के कुछ स्टॉक ज़रूर एक्टिव यहाँ पे हो जाते हैं। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो येस इन्फ्लेशन, अभी इन्फ्लेशन से रिलेटेड कभी मैंने आप लोगों को अपडेट नहीं किया, ज़रूर आप लोगों को भी पता है महंगाई, और ये सिर्फ इंडिया की बात नहीं है इन्फ्लेशन, ये ग्लोबल लेवल के क्लूज है। यस, अगर ये हम लोग बात करें ग्लोबल लेवल पे इन्फ्लेशन है एंड यूएस में अगर आप लोग अमेरिकन बाजार देखोगे तो इतनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है। एंड महंगाई से होता क्या है, मार्केट नर्वस क्यों होता है, तो आप सभी लोगों को पता है कि एक डेंजरस चीज़ हो सकती है एंड वो है इंटरेस्ट रेट हाइक। होना है सभी लोगों को पता है, बट ऐसे जब माहौल हम लोगों को देखने को मिल जाता है कि इन्फ्लेशन बढ़ता ही जा रहा है तो जो रेट हाइक होने का जो उनका प्लान था वो शायद से वो जल्दी भी लेकर आ सकते हैं। एंड अगर रेट हाइक हो गया तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि कैसे सारी चीज़ें हम लोग को, मतलब मार्केट के लिए वो कोई सेलिब्रेशन वाली बात नहीं होती है, एटलीस्ट टेम्पररी स्केल के लिए तो हम लोग ये बात बोल सकते हैं, मार्केट से लिक्विडिटी, पैसा निकलना शुरू हो जाता है। सो इंटरेस्ट रेट हाइक से का खतरा अभी हम लोग को और नज़दीक आते हुए देखने को मिल रहा है। प्लस बॉन्ड टैपरिंग से रिलेटेड तो अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो चुकी है, बट और भी साइज उसकी बढ़ सकती है, ये भी एक खतरा है जो कि कल के दिन ही, संडे के दिन ही मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा ये, ये जो रीजन है ये ऑलरेडी बाजार में एग्जिस्ट है, राइट। सो ये जो कुछ रीजन है हम कह सकते हैं ये फिलहाल अगर आप मैन ऑफ द मैच बोलना चाहते हो तो ये रीजंस कुछ है जिसके चलते बाजार में फिलहाल प्रेशर बना हुआ है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टर, आप सभी लोगों को पता है फॉरेन इन्वेस्टर।
फिलहाल जो पैसे की अगर हम लोग बात करें, नवंबर की भी अगर हम लोग बात करें, लगभग दस हज़ार करोड़ से तो ज़्यादा फिलहाल तक निकाल ही चुके हैं। सो इतनी ज़बरदस्त बिकवाली F I S F P S की ओर से भी देखने को मिल रहा है, तो ये भी एक प्रेशर वाला कारण बन रहा है। सेम चीज़ जो मैंने इंट्रोडक्शन के टाइम ही आपको बोला था, ऐसा कोई रॉकेट साइंस वाला रीज़न अभी तक देखने को नहीं मिला। ये सारे नॉर्मल रीजन है जो कि मार्केट में आज ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलते, वही रीजन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे मैं ऑलरेडी ये चीज़ भी कल के वीडियो में बता चुका था, डॉलर इंडेक्स। यस, ये जितना बढ़ेगा दोस्तों उतना ही मार्केट के लिए, इंडियन मार्केट के लिए खास करके अच्छी बात नहीं होती है। डॉलर इंडेक्स में यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, नो डाउट हमारे कंट-, अ, मतलब जो करेंसी रहता है उसका कंट्रीब्यूशन वैसा नहीं होता है, बट यहाँ पे ये जो पहले जब मार्केट बुल रन में चल रहा था ना, ये चल रहा था लगभग 90 से लेके 92 तक, एंड अभी ये जो लेवल है 95 क्रॉस करके अभी 96 तक आ चुका है एंड उसके ऊपर जा रहा है। So no doubt foreign investor का भी जो विड्रॉवल हम लोग को देखने को मिल रहा है, इसके बेस के ऊपर हम लोग यहाँ पे ये चीज़ों को भी ज़रूर ट्रैक कर सकते हैं। सो ये जितना बढ़ेगा, कल 97 98 इंडियन मार्केट के लिए वो चीज़ अच्छी नहीं है। सर अगर ये बढ़ता ही रहे तो मार्केट खत्म, मार्केट कुछ खत्म नहीं होता, वो उस टेम्पररी स्केल के लिए वैसे एडजस्टमेंट हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। अभी कोविड के बाद लॉकडाउन लगा, सर्किट लगे, क्या मार्केट खत्म हुआ? खत्म कुछ नहीं होता, बट वो एक टेम्पररी स्केल, ये चीज़ें आप लोगों ने समझ में आनी चाहिए। सो फिलहाल जितना ये डॉलर इंडेक्स बढ़ेगा दोस्तों उतना ही सरदर्द हमारे इंडियन मार्केट के लिए रहेगा, हम तो इतना ही यहाँ पे बोल सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो ये क्या है, कोविड का ग्राफ। क्या इंडिया का? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बट यहाँ पे खास करके अगर हम लोग यहाँ पे मतलब विदेश में कुछ कंट्रियाँ हैं जहाँ पे ज़बरदस्त कोविड की थर्ड वेव आज तक की सबसे ज़्यादा वेव है। हमारी इधर के से सेकेंड वेव बहुत ही डरावनी थी, बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब थी, राइट। वहाँ पे थर्ड वेव में वैसी हालत हो चुकी है एंड थर्ड वेव उनकी सेकेंड वेव से भी बड़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बहुत ज़्यादा इश्यूज हुई है, लॉकडाउन्स लगे हैं एंड खास करके यूरोपियन कंट्रीज़ के कुछ, अ, अगर हम लोग बात करें वहाँ पे कंट्रीज़ है, वहाँ पे हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिल रही है। सो नो डाउट ये कुछ रीजंस है। देखिए इसके चलते ऐसी बात नहीं कि ये जो अगर हम, मैं बात करूँ चलो जर्मनी की, ये जो ग्राफ है ये जर्मनी का है। सो जर्मनी में इसके पहले भी ग्राफ इधर था, अभी बढ़ते ही जा रहे हैं, बढ़ते ही जा रहे हैं, ये ऑलरेडी एग्जिस्ट थे रीज़न। बट ऐसे जब मैंने बोला ना कि आग में अगर आप लोग घी डालोगे बहुत ज़्यादा ज़्यादा तो ये नेगेटिव रीजंस कलेक्टिवली बहुत बड़ा इंपैक्ट कर देते हैं। सो ये चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ क्या रिजल्ट, अभी रिजल्ट का क्या संबंध, तो आप सभी लोगों को यही बताना चाहूँगा कि क्वार्टर टू के रिजल्ट खत्म हो गए हैं एंड क्वार्टर टू के रिजल्ट कैसे थे बाजार के हिसाब से, मैं मेरे हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, बाजार के हिसाब से अगर आप देखोगे तो बाजार ओवर एक्सपेक्टेशन लेके चल रहा था, राइट। नंबर्स अच्छे आने के बावजूद भी करेक्शन, क्यों? क्योंकि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि और अच्छा करेंगे। जैसे कि अगर हम लोग बात करें रोहित शर्मा की, कि ये तो पक्का सेंचुरी लगाएगा, आउट हो गया 90 पे, क्या 90 खराब स्कोर है? बिल्कुल भी नहीं, बट एक्सपेक्टेशन क्या थे कि 100 मारेगा, 110 मारेगा। सो ये चीज़ें भी हम लोगों को देखने को मिली कि बाजार में ओवर एक्सपेक्टेशन के चलते रिजल्ट के पहले ही बहुत ज़्यादा तेज़ी हम लोग को देखने को मिली थी, क्योंकि बुल मार्केट भी था। यूजुअली कैसा रहता है कि रिजल्ट के पहले ना मार्केट शांत हो जाता है, देखता है कि कौन से नंबर्स अच्छे, स्टॉक भागता है, नंबर अच्छे नहीं स्टॉक गिर जाता है। यहाँ पे पहले ही रिजल्ट आने के पहले बाजार मान के चल रहा था कि बहुत अच्छे नंबर्स आएंगे। हाँ, टेक्सटाइल कंपनी के नंबर्स बहुत अच्छे हम लोग को देखने को मिले थे, बट बाकी कंपनीज के अगर हम लोग नंबर्स की बात करें, आईटी के भी अच्छे थे, बट ओवर एक्सपेक्टेशन की बात करें तो सिर्फ टेक्स-, टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया, ओवर एक्सपेक्टेशन को भी बीट किया। बाकी जगह पे अगर हम लोग बात करें तो परफॉर्मेंस ओके ओके हम लोग को देखने को वहाँ पे मिला था। सो रिजल्ट जैसे अभी खत्म हो चुका है तो इसके चलते भी क्या हो गया, जो स्टॉक पहले ही ऑलरेडी ऊपर गए थे तो अभी क्या बाजार को रीज़न मिल जाता है, कारण मिल जाता है। तो आज का कारण बहुत ही अच्छा था, इसके चलते प्रॉफिट बुकिंग में हम लोग को और चीज़ें ऐड होती हुई देखने को मिली। सो रिलायंस का तो नाम मैंने यहाँ पे ले लिया, बट एक और बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन कौन करता है, banknifty. आप सभी लोगों को पता है, अगर हम लोग फाइनेंस के इंडेक्स की बात करें, फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें तो लगभग 37, 38% ओवरऑल अगर हम लोग बात करें कलेक्टिवली तो फाइनेंस सेक्टर प्रोवाइड करता है, मतलब, अ, कंट्रीब्यूट करता है किसमें, इंडेक्स में, nifty के। तो अगर banknifty अगर ऐसा नर्वस रहेगा, अभी तो क्लोजिंग तो ठीक ठाक नज़र आ रही है, हालत इससे भी ख़राब थी, राइट, 4 डिजिट में नीचे चला गया था। तो ऐसे माहौल में थोड़ी ना मार्केट में को कोई कमबैक करने के लिए रीज़न ही नहीं मिला। सिर्फ एक ही रीज़न आखिर वाला था कि सत्रह तीन सौ पे जो ज़बरदस्त पुट राइटिंग देखने को मिली, तो एक मान के चल रहे थे कि यहाँ से ज़बरदस्त सपोर्ट रहेगा, एंड वहीं से एक छोटा सा कारण मिल गया जो कि बाजार ने थोड़ी सी बहुत मतलब बोलती है ना राहत वाली सांस ली, वरना हर जगह पे आज बियर ने इस तरीके से हैमरिंग की है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो ये कुछ रीजन है दोस्तों जिसके चलते बाजार लगातार यहाँ पे मतलब आज के दिन गिरते ही जा रहा था। देन आईपीओ, आईपीओ का मार्केट मस्त चल रहा था, बट एक बड़े आईपीओ आ गया एंड वो कोई छोटा मोटा आईपीओ नहीं था, कितने सारे आईपीओ आ गए गिर गए, बट ये वाले आईपीओ ने कौन सा, ऑब्वियसली पेटीएम की मैं बात कर रहा हूँ, कोल इंडिया का आईपीओ नंबर 1 था जो कि अभी सेकंड हो चुका है। क्यों? क्योंकि पेटीएम का आईपीओ नंबर 1 हो गया। साइज की मैं बात कर रहा हूँ, इतना बड़ा आईपीओ एंड ऐसा बड़ा आईपीओ यहाँ पे फ्लॉप हो गया, ज़बरदस्त हम लोग को पीटते हुए देखने को मिला था, जो कि एक्सपेक्टेड था, 5% का लिस्टिंग गेन बता रहा था, तो वहाँ पे तो जाने की कोई ज़रूरत थी भी नहीं। बट ऐसे में क्या हो गया कि आ-, आग में और घी डल गई। तो ये अगर आप एक माहौल चेक करोगे अभी का, अगर मैं बात करूँ अभी बैठकर, तो नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, पॉजिटिव साइंस बहुत ही कम है। एक ही पॉजिटिव साइन है फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास एटलीस्ट मेरे स्टडीज़ के हिसाब से सत्रह तीन सौ कि वो लेवल पे ज़बरदस्त पुट राइटिंग देखने को मिले, उसके नीचे बाजार जाने के चांसेस फिलहाल जो जिस तरीके से ओ आई, ओ आई बिल्टअप सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है, कॉन्ट्रैक्ट्स देखने को मिलते हैं, उसके हिसाब से हम लोग बस इतना ही बोल सकते हैं। बाकी अगर पॉजिटिव साइंस की बात करें तो इतने ज़्यादा पॉजिटिव साइंस फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रहे। एंड ये क्या है, बुल रन। ऑब्वियसली मार्केट ने इतने शानदार रिटर्न्स दिए हैं तो कभी ना कभी इतने टॉप लेवल पे जाने के बाद अभी तक जो बाजार गिर रहा था ना दोस्तों, वो कुछ भी गिरावट नहीं थी, छोटा मोटा 100-200 मतलब गिरावट होती थी। आज जाके बहुत ही अच्छा हेल्दी गिरावट हुआ है एंड मैं चाहता हूं कि ऐसा गिरावट होना भी चाहिए और थोड़ा मार्केट क्विकली रिकवर भी नहीं करना चाहिए, थोड़ा बहुत उसने कंसोलिडेट करना चाहिए, रुकना चाहिए, थोड़ा सा पोर्टफोलियो रेट भी दिखना चाहिए, तब जाके मार्केट अगर रिकवर करेगा तो वो धीमे धीमे करके लंबी छलांग लगाता है। बट सिर्फ bull run bull run bull run रहेगा तो फिर वो एक अच्छी बात नहीं रहती, क्योंकि समझ में नहीं आता है फिर मार्केट में करना क्या है, कितनी गिरावट होती है। अभी आप लोग देख सकते हो स्टॉक यूजुअली दो दो तीन तीन परसेंट गिरते हैं, बट अगर आप लोग देखोगे आठ दस पंद्रह परसेंट तक भी हम लोग को कुछ स्टॉक्स में गिरावट देखने को यहाँ पे मिल चुकी थी।
सो दोस्तों, जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में आप लोगों को बताया, ये जितने भी रीजंस हम लोगों ने देख लिए, ऐसा कोई फ्रेश रीजन नहीं था कि अरे इधर कुछ ऐसा हुआ उधर कुछ नई न्यूज़ सामने ही नहीं, ये ऑलरेडी वेल नोन रीजन थे। बट ये कैसे ये सारे छोटे छोटे नेगेटिव रीजन एक साथ हम लोग को आज के दिन देखने को मिले। एंड माहौल भी अगर फिलहाल का देखने को मिला तो कैसा है, फिलहाल बाजार में अभी बेरिश माहौल ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सर अगर मैं इन्वेस्टर हूँ तो अभी क्या करूँ, क्या निकल जाना चाहिए? तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, मार्केट में हो तो ये चीज़ें चलती रहती है। अभी बुल रन इतना एंजॉय किया है तो थोड़ा सा ये बेयर भी होगा एंड होना भी चाहिए, जो मैं बार बार बता रहा हूँ। सिर्फ अगर बाजार ऐसे एक तरफा ऊपर ऊपर जाएगा तो ये बहुत ही रिस्की भी रहता है, राइट। थोड़ा सा नीचे आना चाहिए एंड जैसे मैंने आपको बताया कि वापस ज़बरदस्त रिकवरी नहीं आनी चाहिए, थोड़ा टाइम लेना चाहिए बाजार ने, तब जाके हम लोग कह सकते हैं कि आगे जाके वो अच्छा खासा सस्टेनेबल ग्रोथ यहाँ पे दिखा सकता है। सो ये कुछ मेन रीजन्स थे जो हम लोग कह सकते हैं। एंड और एक इंपॉर्टेंट चीज़, कभी-कभी हम लोगों को खबरें लेट आती हुई भी देखने को मिलती है कि अरे ये भी कुछ इंटरनल रीज़न था जो कि कुछ प्लेयर, बड़े प्लेयर्स को पता होता है एंड बाद में वो डिस्क्लोज होता है। तो ऐसा भी बहुत बार यहाँ पे बाजार में हो चुका है। सो फिलहाल जो रीजंस हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं, बेसिक रीजंस तो फिलहाल हम लोगों ने यही देख लिए हैं जिसके चलते बाजार में प्रेशर देखने को यहाँ पे मिला है। एंड ये फिलहाल का जो माहौल भी है, जैसे मैंने बताया कि इतना टॉप लेवल पे है ना कि आराम से जो रीजंस है यहाँ पे, जो अपसाइड के जो कारण है वो बहुत ही लिमिटेड है, बट गिरने के कारण इस वक्त हम लोग को बहुत ज़्यादा फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो इसीलिए ये जो छोटे-छोटे रीजंस है वो भी बहुत बड़ा रोल यहाँ पे प्ले कर रहे हैं। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये सारी चीज़ समझ में आई होगी। सो अगर आप चाहते हो कि इससे रिलेटेड हम लोगों ने आगे क्या करना चाहिए, कौन से स्टॉक खरीदने चाहिए या नहीं खरीदने चाहिए, तो अगर आप इसके ऊपर वीडियो चाहते हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में यस करके लिख देना। मैं कोशिश करूँगा आज के दिन थोड़ा सा ज़रूरत लगे तो एक एक्स्ट्रा वीडियो भी बनाने से रिलेटेड, क्योंकि जब भी बाजार गिरता है, राइट, रिटेल इन्वेस्टर में पैनिक होता है, तो मैं कोशिश करूंगा जितना हो सके मेरे साइड से। तो ज़रूर यस कमेंट सेक्शन में लिख देना। मैं ट्राई करूंगा कि आप लोगों ने आगे क्या करना चाहिए, क्या स्टॉक्स अगर आप देखना चाहते हो तो कौन से सेफ स्टॉक यहाँ पे ज़रूर रहेंगे। पुरानी होल्डिंग है, अगर आपका पोर्टफोलियो रेड हो चुका है तो आप लोगों ने क्या करना चाहिए, तो ऐसे इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो यस लिख देना। अलग-अलग टाइप के वीडियोस में बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर रोकना चाहूँगा। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।